Hello my dear students, today our topic is what animals give us. आज का हमारा EVS का टॉपिक है कि एनिमल्स से हमें क्या-क्या चीज़ें मिलती है। ओके, क्या-क्या चीज़ें एनिमल्स से हम लेते हैं। ओके, चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। During his life as hunter and later as farmer, man has always taken benefit from many animals. मतलब अपनी लाइफ के दौरान एज हंटर शिकारी की तरह और उसके बाद एज फार्मर किसान की तरह व्यक्ति ने, इंसान ने हमेशा बेनिफिट्स लिए हैं किससे? मैनी एनिमल्स, एनिमल्स से। ठीक है, ड्यूरिंग एंशियंट टाइम, पुराने समय में मैन वॉज हंटर, मैन शिकार करता था एंड Food गैदरर, और क्या करता था? खाना इकट्ठा करता था। लेटर ऑन मैन, बाद में आदमी, उसके बाद आदमी लर्न एग्रीकल्चर, आदमी ने क्या कर, उसके बाद इंसान ने क्या किया? एग्रीकल्चर सीखा, मतलब खेती बाड़ी करनी सीखी, कृषि सीखी। And started growing his own food, और फिर अपना खुद का Food उगाने लगा, मतलब पेड़ पौधे उगाना सीख गया जब वो, तो उसने पेड़ पौधे उगाना स्टार्ट कर दिया। ओके, उसके बाद अब हम पढ़ेंगे Food के बारे में कि मतलब कौन कौन से Food हैं जो हमें मिलते हैं जानवरों के द्वारा। ठीक है, सबसे पहला क्या है यहाँ? मिल्क। मिल्क किस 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 से मिलता है? Cow, buffalo and goat give us milk. ठीक है, milk is consumed as such and is also used for making other product like. अब क्या है, मिल्क से हमें क्या क्या चीज़ें, क्या क्या चीज़ें बन सकती है? Curd, cheese, cream, butter, ice cream and khoya sweets. अब इतनी सारी चीज़ें किससे बनती है? सिर्फ और सिर्फ मिल्क से। और मिल्क हमें किस किस से मिलता है? काओ, बुफेलो एंड गॉट से। ओके, अब नेक्स्ट है हमारा egg. Eggs, eggs are obtained from hens and ducks. Eggs किससे मिलते हैं हमें? अंडा किससे मिलते हैं? हैंस और डक्स से। ओके बच्चों, अब नेक्स्ट है हमारा मीट। मीट किससे मिलता है हमें? Meat is obtained from goat, chicken and fish. Meat किस किस से मिलता है? गॉट, चिकन एंड फिश। इन सभी से हमें मिल्क मिलता है। ये हमारे डेयरी प्रोडक्ट हैं और ये हमारे एग्स हैं। ओके, डेयरी प्रोडक्ट मतलब जो दूध से हमें चीज़ें मिलती हैं वो सभी। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट टॉपिक है honey and wax. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक क्या हमारा? Honey and wax. अब हम देखेंगे हनी हमें कैसे मिलता है। We get honey from honey bees. Honey हमें कहाँ से मिलता है? हनी क्या होता है? शहद। कहाँ से मिलता है हमें? हनी बीज से, मधुमक्खियों से।
Bees collect nectar from flowers and store them in the honeycomb. Bees जो होते हैं, जो मधुमक्खियाँ होती है, वो क्या करती है? नेक्टर मतलब रस को इकट्ठा करती है कहाँ से? फ्लावर्स से and store them in the honeycomb. और हनी कॉम में जो मधुमक्खियों का छत्ता होता है, देखिए इस तरह से यहाँ पे उसे इकट्ठा करती है। Honey is a sweet liquid. Honey क्या एक मीठा लिक्विड होता है एंड हैज़ मेडिसिनल वैल्यू, और उसकी वैल्यू मेडिसिनल मतलब मेडि-, मेडिसिन की तरह की जाती है, ठीक है। It is good to take honey in cough and cold. जब हमें खांसी जुकाम होता है तो ये लेना बहुत अच्छा होता है। Honey bees make wax to make their home. Honey bees क्या, क्या करते हैं? मधुमक्खी क्या करती है? वैक्स बनाती है किसके लिए? अपना घर बनाने के लिए। We use this wax in cosmetics, vase polishes and crayons. हम इस वैक्स का यूज़ करते हैं कहाँ? कॉस्मेटिक्स में यूज़ करते हैं। वैक्स करवाते हैं ना कॉस्मेटिक्स में, वैक्स का यूज़ करते हैं, वही वैक्स है ये। और वास होते हैं जो बड़े-बड़े, उनको पॉलिशेस करते हैं, और क्रियॉन्स, क्रियॉन्स के लिए इसका यूज़ करते हैं। ओके बच्चों, अब नेक्स्ट है हमारा silk. Silk का यूज़ क्या होता है और silk हमें कहाँ से मिलता है? Silk is obtained from silk worm. कहाँ से मिलता है? Silk worm. Silk worm क्या होता है? एक तरीके का इंसेक्ट होता है, कीड़ा होता है। Silk worm grow on mulberry plant, जिसे हम बोलते हैं सहतूत। Silk वॉर्म कहाँ पे ग्रो होते हैं? मलबेरी प्लांट में ग्रो होते हैं। सहतूत होते हैं ना जो अप्रैल और मई के सीजन में होते हैं बस। Silk thread is used for making silk cloth. Silk का जो धागा होता है उसका यूज़ किया जाता है silk के क्लोथ्स बनाने के लिए। ओके, silk एक कपड़ा होता है, वो किससे बनता है? Silk वॉर्म से बनता है। ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा wool. नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? wool. wool हमें कहाँ से मिलती है? Wool is obtained from sheep, yak and angora rabbit. Wool हमें कहाँ कहाँ से मिलती है? wool किसे बोलते हैं? ऊन को। कहाँ कहाँ से मिलती है? शिप से मिलती है, याक से मिलती है और अंगोरा रैबिट होता है एक, उससे हमें मिलती है। Wool is use to make woollen clothes. Wool का हम यूज़ करते हैं किसके लिए? वूलन क्लोथ्स बनाने के लिए, गर्म कपड़े बनाने के लिए, ब्लैंकेट बनाने के लिए और कारपेट्स बनाने के लिए। We wear woollen clothes in winter season. और हम गर्म कपड़े पहनते हैं विंटर सीजन में, सर्दियों का जब मौसम होता है उस टाइम हम वूलन क्लोथ्स पहनते हैं। ओके बच्चों, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा leather. ठीक है, leather हमें कहाँ से मिलता है? The skin of dead animals like buffalo, cows, camel and snakes is used for making leather. मतलब जो बुफेलो होती है, काउ होती है, कैमल होता है और स्नेक होते हैं, ये जब डेड हो जाते हैं इनकी स्किन से, डेड एनिमल मतलब जब ये मर जाते हैं तो इनकी स्किन से leather बनाया जाता है।
स्किन इनकी निकाल ली जाती है, उससे leather बनाया जाता है। और leather किस किस चीज़ के यूज़ आता है? Leather is used for making jacket, leather की जैकेट होती है, belts, handbags, suitcase and shoes, इन सबको बनाने के लिए leather का यूज़ किया जाता है। ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Pearl. ठीक है, we get real pearl from sea animal called oyster. मतलब जो हमें रियल Pearl जो मिलते हैं ना, वो कहाँ से मिलते हैं? इस तरह के होते हैं पर्ल्स। ठीक है, ये हमें कहाँ से मिलते हैं? ऑयस्टर से मिलते हैं। ऑयस्टर और कहाँ पे होता है? ये क्या है? सी एनिमल है एक। ठीक है, pearl are used to make ornaments. हम आभूषण बनाने के लिए, ऑर्नामेंट्स बनाने के लिए इनका यूज़ करते हैं। इस तरह से देखो, माला वगैरह बनाने के लिए हम Pearl का यूज़ करते हैं। ओके, और ये देखो, ये आपके leather प्रोडक्ट हैं और ये आपके वूलन प्रोडक्ट्स हैं। ओके बच्चों, अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Corals and Shells. ठीक है, corals and shells of sea mollusc are used for decoration purpose at home. जो Corals होते हैं उनका यूज़ किसके लिए किया जाता है? Corals और सी मॉलस्क, इनका यूज़ किसके लिए किया जाता है? डेकोरेशन के लिए किया जाता है घर में। ठीक है, अब आप कहोगे सी मॉलस्क क्या होते हैं? इस तरह से सी मॉलस्क दिखते हैं और ये क्या होते हैं? Corals होते हैं। आप देखते होंगे ना घर में, आ, घर में सभी के घर में वो होता है एक्वेरियम, जिसमें फिशेज होती है, उसमें इस तरह से होते हैं ना, इन्हें हम Corals बोलते हैं। और इस तरह से भी कुछ होते हैं उसमें डेकोरेशन वगैरह के लिए, तो इन्हें बोला जाता है सी मॉलस्क। ठीक है, ये कहाँ से मिलते हैं हमें? सी से मिलते हैं, समुद्र से मिलते हैं। ओके, यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब इसके बाद है next lac. Lac is obtained from lac insects. Lac किससे बनता है? Lac इंसेक्ट से बनता है, एक तरीके का इंसेक्ट होता है, कीड़ा होता है। Lac is used for making seals and is used for sealing the things. Lac seals बनाने के काम, आ, सील्स भी बनाने के लिए यूज़ किया जाता है और थिंग्स को मतलब वस्तुओं को सील करने के लिए। जैसे कि, आ, कोई वस्तु नहीं होती है, वो सील होती है ना, बंद होने के बाद बंद होती है, वो बिल्कुल अच्छे से सील होती है। ठीक है, जब हम किसी भी नई चीज़ को खोलते हैं तो वो सील होती है, तो उस चीज़ के लिए सील करने के लिए हम lac का यूज़ करते हैं। Okay, it is also used in paint and varnishes. इसका यूज़ हम पेंट करने के लिए भी यूज़ करते हैं और वार्निशेज रोगन, रंग रोगन करने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा manure. Animal dung is used as a manure for plant. Animals का जो डंग होता है, ठीक है, उसका यूज़ किस लिए कर, किसके लिए करते हैं हम? प्लांट के लिए करते हैं। Manure, manure होता है खाद, खाद के रूप में। ठीक है, it is good, it is very good fertiliser which in increase the fertility of the soil. यह एक बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है।
ठीक है, बहुत अच्छा खाद्य खाद्य है जिसका यूज़ हम फर्टिलिटी मतलब सॉइल को उपजाऊ बनाने के लिए करते हैं। ठीक है, सॉइल को उपजाऊ बढ़ाता है ये। ठीक है, the dung is of horse, cows, camels and goat are used as manure in the field. किसका? हॉर्सेस, काउ, कैमल और गोट, इन सब का जो डंग है उसका यूज़ किसके लिए किया जाता है? फील्ड को Manure, खाद के रूप में किया जाता है। ठीक है, cow dung cake cakes are also used as a fuel in village. मतलब काउ डंग केक मतलब देखते हैं ना आप, उपले बनते हैं। काउ डंग केक क्या होता है, वो जो काउ का डंग होता है उससे सुखा के धूप में तो उससे उपले बनाए जाते हैं, काउ डंग केक बोलते हैं उसे। उसका यूज़ किस लिए किया जाता है? फ्यूल के रूप में किया जाता है। कहाँ पे? विलेजेस में। जैसे जो चूल्हे वगैरह जलाते हैं ना ये लोग, तो उसमें उससे जो उसमें जो आग लगती है, उससे जो आग लगती है वो किससे लगाते हैं? काउ डंग केक से लगाते हैं। ठीक है, Biogas obtained from cattle dung is an excellent eco friendly gaseous fuel. मतलब जो बायोगैस है वो किससे कैसे वो होती है? काउ कैटल डंग, कैटल डंग मतलब पशु, कैटल क्या होते हैं? पशु, लाइक काओ, बुफेलो, ये सब इनका जो डंग होता है वो क्या है? इको फ्रेंडली गैसियस फ्यूल है। ठीक है, मतलब हमारे एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ओके बच्चों, अब नेक्स्ट है आपका Pet Animals. ठीक है, अब क्या है आपका Pet Animal? Pet Animal क्या होते हैं? पालतू जानवर। ठीक है ना। We keep some animals like cat and dogs as our pets. हम कुछ एनिमल्स को अपने पास रखते हैं जैसे कि कैट, डॉग, किसकी तरह? पालतू जानवर की तरह। Cats keep the rat away from the house. Cat जो है हमारे घर से चूहों को भगाती है। डॉग्स गार्ड आवर होम, और डॉग्स क्या करते हैं? हमारे घर की रक्षा करते हैं। Dogs have keen sense of smell, so they are trained by the police in detecting bomb and searching criminals. Dogs जो होते हैं उनकी जो आ, उनकी जो सेंस होता है, सूंघने की शक्ति होती है, वो बहुत अच्छी होती है। इसलिए जो पुलिस होती है वो उन्हें ट्रेंड करती है किस चीज़ का पता लगाने के लिए? डिटेक्ट मतलब पता लगाने के लिए, बॉम्ब वगैरह, बॉम्ब कहाँ रखा है उसका पता लगाने के लिए, और क्रिमिनल्स को सर्च करने के लिए, क्योंकि उनकी स्मेल सूंघने की शक्ति बहुत अच्छी होती है तो वो बहुत जल्दी स्मेल करके पता लगा लेते हैं हर चीज़ का। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा earthworm are called farmers friend because they make the soil fertile. जो अर्थवॉर्म्स होते हैं, अर्थवॉर्म्स किसे बोलते हैं? केंचुए। वो क्या करते हैं, वो क्या होते हैं? फार्मर्स के फ्रेंड होते हैं, किसानों के दोस्त होते हैं, क्योंकि वह उनकी सॉइल को फर्टिलाइल फर्टिलाइज करने के लिए, मतलब कि उपजाऊ बनाने के लिए उनकी मदद करते हैं, उनकी उनकी जो सॉइल है उसे उपजाऊ बनाते हैं, फर्टिलाइज करते हैं, ठीक है। इसके बारे में मैंने सॉइल फर्टिलिटी के बारे में मैंने आपको लास्ट क्लास में समझाया हुआ है, जो EVS की पहले क्लास ली थी एक, उसमें पूरा चैप्टर आपको समझाया हुआ था सॉइल फर्टिलिटी के बारे में। आप वो देख के देख सकते हैं और सॉइल फर्टिलिटी के बारे में जान सकते हैं कि किस तरह से सॉइल फर्टाइल होती है। ओके बच्चों, तो आज का जो आपका चैप्टर है वो यहीं आपका ख़त्म होता है। I hope आपको समझ में आया होगा कि एनिमल्स हमें कैसे कैसे खाना जो है वो प्रोवाइड कराते हैं और हमारी किस तरह से मदद करते हैं। ओके, और हमारे हमें क्या-क्या देते हैं, ठीक है। तो आज का आपका जो ये टॉपिक है वो यहीं ख़त्म होता है। Thank you.